cheela banane ki liye हमें चाहिए बारीक कटी हुई प्याज और एक दो हरी मिर्ची और एक अंडा। आज हम बनाएँगे बेसन का चीला। तो हमने ले लिया है तीन स्पून बेसन। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे। अगर ज़्यादा लाल मिर्च डालेंगे तो ये तीखा हो जाएगा। जो हमने बारीक काटी हुई थी प्याज और हरी मिर्च, इसको भी इसमें डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा इसमें पानी ऐड करते जाएँगे और इनको मिक्स करेंगे। एक पतला सा बैटर हमें बनाना है। बहुत गाढ़ा बैटर नहीं बनाना है, नहीं तो फिर वो तवे में अच्छा मो नहीं बनेगा। मोटा मोटा सा चीला हमारा बनके तैयार होगा। इसलिए हमें एक स्मूथ और पतला ही बैटर इसका बनाना है। और जिससे चिपके ना, इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा एक अंडा डाल लेंगे। इसके अंडे के डालने से क्या होता है, जैसे कि हमसे मतलब बच्चों से किसी से भी अगर बनाते अच्छे से नहीं बनता है तो अगर एक अंडा डाल लेंगे तो बहुत अच्छे से चीला बन के हमारा तैयार हो जाएगा और तवे पर चिपकेगा भी नहीं। अंडे को बेसन में अच्छी तरीके से मिला लें, जैसे हम आमलेट बनाते हैं और अंडे को एकदम अच्छी तरीके से फेंट लेते हैं, उसी तरीके से हमें अंडे को बेसन में उसी तरीके से फेंट लेना है। अब देखिए कितना अच्छा बैटर बन के तैयार हो गया है। कुछ इस तरीके का ही हमें बैटर तैयार करना है। अब हमारा बैटर बिल्कुल तैयार हो गया है। अब चलिए हम इसके बनाएँगे चीले। हमने एक पैन रख लिया है और इसमें ग्रीस करेंगे हम ऑयल। जब यह हमारा पैन गर्म हो जाएगा तब हम इसमें बनाएँगे चीले। तवा हमारा गर्म हो गया है। अब जो हमने ये बेसन का बैटर बनाया था, ये घोल तैयार किया था, हमें इसको तवे में गोल गोल फैलाना है। बीच में तवे में गोल गोल इसको इस तरीके से करके फैलाना है। जिस तरीके से मैं फैला रही हूँ उसी तरीके से आपको भी फैलाना है। ये जो हमने छोटा चम्मच लिया है, इसी की मदद से मैं इसको गोल गोल कर रही हूँ। जहाँ पे कम लग रहा है वहाँ पे डालते जाना है। इस तरीके से जैसे गोल हो गया ना, इसी तरीके से आपको भी इसकी सहायता से गोल कर लेना है। जहाँ पर कम लग रहा है तो थोड़ा सा हमें घोल लेके इस इस जगह पे ऐसे डाल देना है जिससे वहाँ पे अच्छी से गोलाई आ जाए।
ये देखिए चीला है ना गोल, कितने अच्छे से गोल चीला बना हुआ है।
जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये देखो।
अब हम इसमें थोड़ा सा पकने लगा है, इसलिए इसमें हम।
इस तरीके से इसको गोल कर दें। थोड़ा किनारे किनारे से ऑयल से ग्रीस कर देंगे। ब्रश से हम इसको थोड़ा थोड़ा सा ऑयल इसके चारों तरफ से डाल देंगे, जिससे कि ये जब हम इसको छुटाएँगे ना, पलटेंगे, तब ये आसानी से तवे से छूट जाएगा और आसानी से ये पलट भी जाएगा। इसीलिए जब थोड़ा सा पक जाए, तब इसमें थोड़ा थोड़ा ऑयल ग्रीस करना ज़रूरी है। अब ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से छूट रहा है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छी तरीके से छूट रहा है। इसीलिए हमने इसमें अंडा डाला था, जिससे कि ये तवे से बहुत ही जल्दी छूट जाता है। अब हम इसको थोड़ी ही देर में पलटेंगे, क्योंकि ये एक तरफ़ से सिक चुका है, इसलिए हम इसको पलटेंगे। चीला हमारा सिक गया है। अब हमें करछी को धीरे से चीले के नीचे रखना है इस तरीके से, जैसे मैं रख रही हूँ इस तरीके से आपको चीले के नीचे करछी को रखना है और फिर धीरे से इसको पलट देना है इस तरीके से। अब हमें धीरे धीरे इसको थोड़ा सा दबाना है, जैसे कहीं पे थोड़ा सा मोटा हो जाता है, जैसे फैलाने में हमसे थोड़ा सा मोटा हो गया, तो इस तरीके अगर से दबाएँगे तो वो चीला थोड़ा सा फ्लैट हो जाता है, इक्वल हो जाता है और अच्छे से भी पक भी जाता है। वैसे बच्चे तो आमलेट बना के खा ही लेते हैं, आमलेट तो बच्चे बना ही लेते हैं, लेकिन अगर उनको बेसन का चीला खाने का दिल कर रहा है तो अगर इस तरीके से बनाएँगे तो बच्चे आसानी से चीला बना के खा लेंगे। वैसे तो लेडीज़ सारा खाना बना लेती हैं, कुछ चीज़ों को छोड़ के तो काफ़ी हद तक वो सारी डिशें बना लेती हैं। बहुत सारी डिशें तो नहीं, पर कुछ सारी डिशें तो बना ही लेती हैं। लेकिन जो टेंथ में, ट्वेल्थ में बच्चियाँ पढ़ती हैं, उनका सारा टाइम तो पढ़ते पढ़ते निकल जाता है। लेकिन जब वो खाना बनाएँ, कुछ भी अपनी स्नैक्स बनाएँ या सुबह का ब्रेकफास्ट बनाएँ, उनका कुछ भी दिल करे बनाने को, तो मुझे लगता है कि उनके लिए ये अच्छा होगा, क्योंकि उनका जब दिल करेगा तो इस तरीके से अगर वो बनाएँगी तो अच्छे से बना भी लेंगी और खा भी लेंगी। जैसे हमने पहले किया था, ठीक उसी तरीके से हमें फिर से इसी तरीके से चीले को इस तरीके से फैलाना है धीरे धीरे करके। पहले हमने ऑयल से ग्रीस किया, जैसे पहले किया था उसी तरीके से ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस करना है तवे को और बैटर डाल के धीरे धीरे इस तरीके से हमें चीला को गोल करना है। ये देख पा रहे हो आप, जैसे गोल कर रहे हैं उसी तरीके से आपको भी गोल करना है। चीला थोड़ा सा पक गया है तो हमें जो पहले हमने ऑयल से ग्रीस किया था, जो प्रोसीजर हमने पहले किया था, वही हमें फिर से करना है। इसको थोड़ा थोड़ा सा ग्रीस कर देना है, इसी तरीके से ऑयल डाल देना है, जिससे ये तवे में चिपके ना और करछी से अच्छे से पलट जाए।
ये देखिए कितने अच्छी तरीके से पलट गया है। हमें इसको दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से ही सेकना है। जिस तरीके से हमने इधर से सेका है, उसी तरीके से उलट पलट के हमें दोनों तरफ़ अच्छे से सेक लेना है। वैसे तो cheela banane ki कोई ट्रिक नहीं होती है, ये तो आसानी से बन जाता है। जैसे हम बेसन का चीला बनाएँगे तो जो नए नए लोग होते हैं उनसे इतनी जल्दी पलटता नहीं है। अगर आप बनाने लगो तो धीरे धीरे सब कुछ आने लगता है। अब देखिए हम इसको दोबारा से हम फिर देखेंगे। ये अच्छी तरीके से, वैसे तो ये अच्छी तरीके से पक चुका है। अब हम इसको रख लेंगे प्लेट में और इसी तरीके से हम सारे चीले बना के तैयार कर लेंगे। जैसे हमने पहले किया था उसी तरीके से करके सारे चीले हमें बना के तैयार कर लेने हैं। पहले ऑयल ग्रीस करना है, फिर बैटर डालना है, फिर जब सिक जाए तब प्लेट पे उसको निकाल लेना है। जिस तरीके से आप देख रहे हैं इसी तरीके से सारे चीले हमको बना के तैयार कर लेने हैं। चीले हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। जैसे आपका दिल चाहे वैसे खा लें, चाहे तो सॉस के साथ खाएं, चाहे खट्टे अचार के साथ खाएं, चाहे तो मीठे अचार के साथ खाएं। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आशा करती हूँ कि आपको ये चीले बहुत ही पसंद आए होंगे।